पूरा देश 75 वे स्वतंतरता दिवस को आजादी का अम्रत महसफ के रूप में मना रहा है देश के अलग-अलग राज्जों में हर घर तिरंगा भ्यान चल रहा है अलग-अलग हिस्सों में तिरंगा उस्व की तयारियां कितनी विशेश हैं हमारी ये रिपोर्ट भारत की 75 वे स्वतंतरता दिवस को आजादी का अम्रत महसफ के रूप में मनाई जाने की तयारियों को लेकर पूरा देश उत्सह में डूबा है भारत की शेहरों, गाउँ और कजबों में जशने का महल है भारत पाकिस्तान के बॉर्डर वाली इलाखों में भी तिरंगा उत्सव के तयारियां जोरो शोरो से चल रही है राजिस्तान के जैसल मेर में भारत पाक अंतराश्ट्रिय सीमा का नजारा देखते ही बन रहा है पूरा इलाखा तिरंगे में रंगा हुआ है यहां पर ऊट पर सबार हाथों में तिरंगा लिए भारती सेना के जवान पेट्रोलिंग करते नजर आए हाथों में तिरंगा लिए ब्एसेफ के 108 और 149 वी वाहिनी सेना ने जैसल मेर के मुख्य सडकों पर रैली हिकानी B.S.F. की 154 वी बाहिनी ने सोनार दुर्ग में राश्ट्रिय धुज फेहराया जैसल मेर में तिरंगा उत्सब की तैयारियों को लेकर यहां की कलेक्टर टीना डावी का कहना है कि बिश्रासन की तरफ से हर घर तिरंगा अभियान को सफल बना दे के लिए हर संभाव प्रियास किये जा रही है तिरंगा उत्सब की भवे तैयारियों को लेकर महराश्टर से आई इस तस्वीर को भी देखिये ये ठाने का 290 फीट उचा और 3146 फीट लंबा भाथसा डैम है लाइट्स का इस्तमाल कर डैम से बहते पानी को केसरिया, हरा और सफिद रंगों से सजाए गया है जिसे पूरे के पूरे डैम नहीं तिरंगे की शक्र ले ली है डैम के नजारे का दीदार करने के लिए दूर दूर से लोग आ रही है ये नजारा बुलढा जिले के चीखली शहर का है यहाँ 75 मीजर मतलब लगभग 246 फीट लंबे तिरंगे की रैली निकाली गई हजारों की संख्या में लोग इस तिरंगा रैली में शामिल हुए शहर के मुख्य मार्गों पर रैली निकाली गई रैली के समापन से पहले हजारों लोगों ने सामोहिक रूप से राश्ट्रगीत काया हर घर तिरंगा अभियान देश वासियों को प्रेरित करनी में एहम भूमी का निभाता नजर आ रहा है